जय श्री कृष्णा, राधे राधे। मैं शिवांगी अपने यूट्यूब चैनल पे आप सबका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको अपने साथ हुई एक sacchi ghatna के बारे में बताने जा रही हूँ कि जब मैं एक दिन भोग लगाना भूल गई तो हमारे युगल सरकार ने मेरे साथ क्या शरारत की। चलो जानते हैं। सबसे पहले गणेश जी का स्मरण कर लेते हैं। ओम गंगणपतये नमः। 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 एक दिन की बात है, सुबह सुबह की। सुबह मैंने जो मेरा रूटीन होता है, भगवान को नहला धुला के तैयार करके उनको बैठा दिया, पूजा पाठ हो गई, सब हो गया और उनको मैंने नाश्ता भी सर्व कर दिया। मैं साढ़े आठ और नौ बजे के बीच में मैं भगवान को दूध का भोग लगाती हूँ। उस दिन मेरी तबीयत बहुत ख़राब थी, बहुत ज़्यादा ख़राब थी। तो मैं पूजा पाठ का काम अपना निपटा के मैंने फटाफट चाय बनाई कि ताकि मैं दवाई ले सकूँ, और मैंने चाय पी के मैंने दवाई ले ली। अब दवाई पी के क्या होता है कि शरीर में एकदम थकान सी होती है, तो मुझे एकदम थकान सी, माथा दर्द इस इस तरीके का होने लगा। तो मैं अपना घर का जो भी अपने किचन का जो काम है वो निपटा के मुझे एकदम थकान सी लगने लगी, तो मैं सोफ़े पे बैठ गई। सोफ़े पे बैठ के मैं लेट गई। लेटते ही मुझे नींद आ गई। नींद भी ऐसे नींद नहीं आई, मतलब वो एक आधी नींद और आधा जगना इस टाइप का था। और घर पे मेरे हस्बैंड उस समय मेरे हस्बैंड और मेरा बेटा दोनों बाहर गए हुए थे। तो मेरे को आधी नींद ऐसी सोई हुई थी, आधी नींद में तो मुझे किसी ने गाल पे चिंगोटी काटी। चिंगोटी काटी, मैं एकदम हड़बड़ा के उठी। मैंने ये क्या हुआ, मैंने गाल को छू के देखा तो किसी भी तरह की कोई चुभन नहीं थी। मैंने चारों तरफ देखा, आंखें घुमा के मैंने कहा शायद कोई आया हो, तो कोई भी नहीं था वहाँ पे। तो मैंने सोचा हो सकता है कि मैंने सपने में देखा हो, मुझे झपकी तो लगी थी। तो मैं फिर वापस आंख बंद करके लेट गई। मैं लेटी तो किसी ने मेरे पैर में ज़ोर से चिंगोटी काटी।
मैं उठी और मैंने का जो काम था वो पूरा किया और वो दोनों
अब वो इतनी, मतलब वो चिंगोटी इतनी ज़ोर से थी जैसे किसी मधुमक्खी ने काटा हो।
हस्बैंड दोपहर में वापस दोपहर में कहा कि तुम रोज़ पूजा करती हो?
मैं एकदम हड़बड़ा के सोफे पे लेटी हुई थी, एकदम खड़ी हो गई। मैं मैं खड़ी हो गई तो मेरे पैर में छू के देखा तो किसी भी तरह की कोई चुभन ही नहीं थी, कुछ भी नहीं था।
हाँ, मैं तो रोज़ पूजा करती हूँ और मैं शाम को भी पूजा करती हूँ। तो उसके सामने मेरी बहन मुझसे बोली, देख शिवांगी रोज़ पूजा करती है, सुबह उठती है अपनी मम्मी के साथ किचन में काम भी कर आती है और ऐसी है, सुबह से बिज़ी रहती है, नहाती है, ना उठती है, ना ही पूजा पाठ
लेकिन चिंगोटी तो काटी थी, मतलब जैसे किसी मधुमक्खी ने काटा उस टाइप का था। तो मैं सोचने लगी, मैं कहा ये क्या हुआ, कोई मधुमक्खी भी नहीं दिख रही है, ऐसे चुभन भी नहीं हो रही है, ऐसा लगता है जैसे कुछ हुआ ही नहीं हो। फिर मैं चारों तरफ देखने लगी, देखते देखते मैं मंदिर में आ गई। मंदिर में आई तो देखा सामने में भगवान को भोग लगाना भूल गई थी युगल सरकार को। फटाफट मैं किचन में गई, मैंने दूध बनाया, युगल सरकार को भोग लगाने के लिए मैं आई। फिर मैंने अपने युगल सरकार से बात की, मतलब मेरी मेरी भगवान से बात करने की आदत है, तो मैंने भगवान से बात की। मैं कहा ऐसे कोई चिंगोटी काट के किसी को उठाता है क्या? किसी को कोई याद दिलाता है ऐसे? कोई और तरीका नहीं हो सकता था मुझे याद दिलाने का? मैं कितना डर गई पता है आपको कि मैंने सोचा कि मुझे किसी मधुमक्खी ने काट लिया। फिर मैं कहा अच्छा आपको भूख लगी थी तो आप आ जाते, आप साक्षात क्यों नहीं आए? आते तो मैं आपको दूध पिलाती, बहुत तरह का भोग लगाती। चलो अच्छा ठीक है, आपकी मर्जी। मैंने भोग उनका रख दिया। उसके बाद तो मैं जब भोग भोग रख दिया उसके बाद मैं लेटी तो उन्होंने मुझे बिल्कुल भी परेशान नहीं करा। फिर मैं जो मैंने थोड़ा देर का मेरा आराम था वो मैंने किया। उसके बाद भी मतलब वो दिन तो चलो निकल गया, उसके बाद भी कई बार ऐसा हुआ कि ओवरलोड काम होने की वजह से मैं कभी भूल गई तो उन्होंने मुझे अलग तरीके से याद दिलाया। जैसे कि मैं जो काम उस समय कर रही थी वो काम उन्होंने मेरा पूरा ही नहीं होने दिया। कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ ऐसे अड़चन डाले कि जो काम करती वो होने ही नहीं देते। तो मुझे याद आ जाता है, मतलब मैं सोचती हूँ हो क्या रहा है, मैं काम खड़े करने करने के लिए खड़ी होती हूँ और बीच में अड़चन आ जाती है। तो इस तरीके से मुझे याद आ जाता है कि अच्छा मैं युगल सरकार को लगता है भोग लगाना भूल गई। फिर अब मैं क्या करती हूँ, अपने जो खाने के जैसे चावलों के हैं, चीनी के, इन सब में मैं तुलसी पत्र डाल के रखती हूँ। एक बार और ऐसा ही हुआ कि काम के ओवरलोड की वजह से मैं भूल गई। तो क्या हुआ, तुलसी पत्र जो है वो मेरे, मैंने चावल निकाले तो मैं उन्हें धोने के लिए बर्तन में डाला तो तुलसी पत्र सामने आ गया। तो मुझे तुरंत याद आ गया, मैं आज मैंने अभी भोग रखा नहीं है। मैंने तुरंत अपना उनका भोग बनाया और उनको लगा दिया। इस तरीके से हमारे युगल सरकार जो है नटखट लीलाएं करते हैं। तो आप फ्रेंड्स मुझे ज़रूर बताना कमेंट बॉक्स में आपको कि हमारे युगल सरकार की नटखट शरारत कैसी लगी। जय श्री कृष्णा, राधे राधे।